खुल्ला आकास्मा बास्न बाद्दे बनाईये को छा खुल्ला आकास्मा बास्न बाद्दे बनाईये को छा सधैन जुठो गास्मा बास्न बाद्दे बनाईये को छा यो प्रवास्मा आपनोपन चंदेई छैना हजुर हुदा एकलाई डॉर क्रास्मा बास्न बाद्दे बनाईयेको छा समझीदाई जन्म भूमी तप तप आँसु जारदै दिन रात एक नास्मा बास्न बाद्दे बनाईयेको छा यो भाग्यमा खई कीलेखेच बाविले पनी यो भाग्यमा खई कीलेखेच बाविले पनी एसे गरी निरास्मा बास्न बाद्दे बनाईयेको छा सदेई जुटो गास्मा बास्न बाद्दे बनाईयेको छा खुल्ला अकास्मा बास्न बाद्दे बनाईयेको छा प्रभास का अक्छे हरू संग्रहा अंतर्गत संग्रहीत स्ताइ ठेकाना दर्छा साथ बर्डाडा पालपा भाई हाल युएई बस्ति आउन भाई की ओम कुमारी खाण को एसे गजल संग शंगाई स्ताइ भाई हरू को थे ब्ल्बुल अंतर्गत आज सनिवार को साँझ माँ आमिं धापाई समय ह Dakota प्रभास का एकछेर अरू बित्र का ग जल अरू ले रहता हूं। प्रभास का एकछेर अरू प्रभास मरवर नेपाली गजलकार अरू का गजलर प्रवास कार। यह कजल पेवी सभी पर शमगतकेvern हो हो्प्र. आ हो की गजलकार हरुको आफनो बेतिывает कृती मात्रे नौ अवाया रहे रहा एसारी समित कृती और उपने भीविन्य नम अवरु अवरुब help कर्वास का ऑक्षर अरु देश बंदा बैरे बाठ निश्की न सकेको क्रिति हो ते सो ता एसको प्रकासन देश वित्रे वायो असलाई हमरो यही नेपाल में रहेको प्रकासन लेू बैरे वह भीतरन गरे कोशा प्रकास सक्षें अंतरास्ट्री नेपाली कलाकार समाज, नेपाली भासा तथा साइत्य प्रबर्धन उपसमीती UAE ले गरेको सा, और बितरन सब्धार क्रियसंस ले गरेको सा, एक से एकाउन जाना को समिकत गजल संग रहा, प्रबास का अक्छेर अरु बितरको गजल बारेको कुरा कानी, तो गजल बारेको अन्हामी आज़को कारिप्रम में गरेशों, और लिए तपाइला सुना देशों, योटा गजल बारेको मैं जिन्दगी की सहर को लेके आ गया, कातिल को आज अपने ही घर लेके आ गया, शायद मैं जिन्दगी की सहर को लेके आ गया ता उम्र ढूंद ता रहा मन्जिल में इश्क की ता उम्र ढूंद ता रहा मन्जिल में इश्क की अन्जाम ये के गर्द सपर लेके आ गया, कातिल को आज अपने की घर लेके आ गया अन्जाम ये घर लेके आ गया नश्तर है मेरे हाथ में कांधूं पे मैं कदा नश्तर है मेरे हाथ में कांधूं पे मैं कदा लो मैं इलाज दर्द जिग लेके आ गया फाकिर सनम कजे में ना आता मैं लोटकर फाकिर सनम कजे में ना आता मैं लोटकर इक जखम भर गया था इधर लेके आ गया शायद मैं जिन्दगी की सखर लेके आ गया कातिल को आज वप लेके आ गया मेरो केसाब बंदै जुंडीने कत्ती चन कत्ती चिनो रुमाल बुंदीने कत्ती चन कत्ती को अभुजवला बैगुणी चु सबले थाचा बैगुणी चु बंदै बंदै जुंदीने कत्ती चन कत्ती मेरो केसाब बंदै जुंडीने कत्ती चन कत्ती यो गजल 108 सिमले इलामिस्ताईनि वासपाहिग् हाल दक्षन कोरिया रहादी अनुबाय का केसम कुमार चापा गाय को गजल हुग केसब कुमार चापा गाया को पान्च ओट गजल संग्रभाव पतर संग्रहरुटॉ केसब कुमार का मात्रा है न pakो संग्राथ रियोगुत ईकषता काक। प्रभासका औक्षेर रु का मिली आज लिएको सा звучतीि खृ कितुरुटॉ रा मिरू हाथ समन आईपुग्दा केई समय लागयो दिभीत कारन बस रा यसलाई बुल-बुल मा उतारन अजे समय लागयो रा आज़ा मौका जुरे कुराईचा मलेली आयकोचु अंतरास्त्री नेपाली कलाकार समाहाच नेपाली भासात अथा साहित्ती प्रबर्दन उपसम प्रबास का अक्षरारू यो पुस्तक प्रकाशन हुदा सम्रक्षक मोहराज सर्मा मोहन सम्रक्षक सल्लाकार उनाच बने इसको प्रमग समय लागयो जक जे सागर उनाच विवस गयवाली असफल रा थकेत यात्री सुरेश रानाचें समय लागयो बताऊं दै फेरी और को ग योटा प्रस्ना बेग्र गतीमा फरक्ये चओ कलियुक का पत्निर पतीमा फरक्ये चओ बैगानी करूले गती सिमीत चा बन्चन एसो भै उल्टो सुल्टो मतीमा फरक्केचा कलियुका पत्नी रपतीमा फरक्केचा पत्नी भावनामा डुपचिन पती पैसामा बक्षा अब भन्नुस्यो आत्मरतीमा फरक्केचा कलियुका पत्नी रपतीमा फरक्केचा सोतंत्रता वात्ताई बोड़ेव मुटु सार्दै हिन्न मिलने नसोध युबक र युबतीमा फरक्ये छा, कलियुक का पत्नी र पतीमा फरक्ये छा, बासने नसकने उकसे को माया मा बांचे को छा, लव जान्नुस माया र उकतीमा फरक्ये छा, यवटा प्रस्न बेगर गतीमा प्रवास का अक्षर अरू अंतरगत सांग रहीत गिरी राज लम्शाला सफल यात्री को गजल बाचन गरी सके पची अब फेरी पालोवाय कोछ और को यह उटा सांगीति को जल को अपने गर को गीत बना कर जालेगा अपने गर को गीत बना कर जालेगा राग पुराना तेरा भी है मेरा भी गुम का हजाना तेरा भी है मेरा भी तु मुझे कर मैं तुझे कर समझाओं क्या तु मुझे कर मैं तुझे कर समझाओं क्या दिल दिवाना तेरा भी है मेरा भी गुम का हजाना तेरा भी है मेरा भी शहर में गली ओ गली ओ जिसका चरचा है वो अपजाना तेरा भी है मेरा भी मैं खाने की बात न कर वाइज मुझसे आना जाना तेरा भी है मेरा भी गुम का हजाना तेरा भी है मेरा भी ये नजराना मेरा भी है मेरा भी गुम का हजाना तेरा भी है मेरा भी बुल बुल एउटा इरानी चरा उजयालो नाइंटीनेट पक को रात्री प्रस्तुती बुल बुल सीथा कुरा प्रस्त बिचार उजयालो नाइंटीनेट वर्क बुल बुल एउटा इरानी चरा उजयालो नाइंटीनेट पक को रात्री प्रस्तुती बुल बुल जारीनेच युद्ध अजयी ठानपान संग मेरो न अक्रोष्च न गुनासो भràगवान संग मेरो तुहुराको दिनाउच गरीपको भागय फिर्ष पिमति थियो शुरुबाटेती उखान शंग मेरो न अक्रोष्च न गुनासो भगवान अईना साम उभियर आफंलाई नियाल चुमा जोडीनच यो नाकीना पैचांचंग मेरो नाख्रोष च नगुनाश भगवान चंग मेरो उधारमै चल्च सदें गाउलेको जिन्दगानी उदारोमै चल्च सदैं गाउलेको जिन्दगानी नमेटियो सकारो बार्तियो दोकान संग मेरो जारी नैच युद्ध अजै खानपान संग मेरो न अक्रोस्च न गुनासो बगवान संग मेरो युगजल जित बादुर खड़का को वांको साइथिक नाम जितु घड़का गाउले जन्मेस्तान दमक पंद्र सानो बारा गरी इस्ताई बसो बास उर्ला बारी नव मुरं वांको युँ जानकारी पनी मेले एसे पुस्तक बाटपाया कुशु प्रभास का अक्षेर अरू मुँआ का पांचोटा गजल अरू संग रही छन तेसो त मुआले वांलाई सामाजिक संजारू मुआ तत पनी चियेक ऊचु निकाई रसीला हसीला रा बेंग्यात्मक गजल अरू पनी ल्यकन आँछ तर एस वित्र बेंग्यात्मक गजल को संकलन रहे नाचा मले यो गजल वाको बेटें र एसेलाई बाचन गरे र सुनाया आईले तप आरू समक्छिया जीतु बादूर खड़का आको गजल सुनी सके पाची अवा फेरी अरको गजल को पालो छा यो प्रभास का अक्छिर अरू पुस्तक कुरूप मा उनको लागी जसले सम्योजन गरनु बायो सम्योजक जिये सागर वाँको गजल को पालो छा वाँको जन्माईस्तान बतासे तिन सिंदु पाल छो इस्ताई ठेगाना काटमाणों 30 अबुधाबी UAE मा राँदे आउनु बायको छा वाली लेकनु बायका गजल रूमत देखो यवटा गजल इसमा संग्रहित अब बासन गर्चु अब बासन गर्चु एत्त्रो जिबन के गर्योबा सोधलान चन्त तिले एत्त्रो जिबन के गर्योबा सोधलान चन्त तिले खईत सम्मान खईत पैशा सोधलान चन्त तिले न हात थामी डोहर आये न बविश्य दिये न हात थामी डोर आये न बविश्य दिये बाको अनुभुति काहा सोधलान चन्त तिले, खईत सम्मान, खईत पैसा सोधलान चन्त तिले, बन्नुपनी कसोगरी सपना तुन्दै बाँचे, उद्री एको जीवन देखता सोधलान चन्त तिले, खईत सम्मान, खईत पैसा सोधला यह से फाधाने सचैंग हिखती, आपनी नावुटी क्वाग क्वा बोडगर राविकेत। यो गजल संग्रामा संग्राइज्जे सागर को यो गजल एकाक्छेरी काफ्या थियो एसलामाले बाचन गरेड़ा सुनाएं इस वित्र वाली भुमिका बनी लेखनों भाईगोच यो पुष्टक अंतरगत भुमिका ता लाम होच तर के अमस मा बाचन करचू या ता तेस्तो कर्मगर लेखना लाइक नाम बनोश या ता तेस्तो लेखा जसलाए पढ़नी हरुको लाम बनोश बनावटी अपचारिक बास समा मिलाउनों न जाने पनी मन को बासाली मलाई सदैवद एसे बनेर आसिरबाद दिने उनी मेरा परम पुझनी या पिता माता को चलन का अमलमा सास्टांगा दंडपत करदेई प्रवास का अक्छर अरुजनमन को प्रस्चंगर थोरे भुमिका जोडना चाहे बंदे जे जोडने प्रवास को सेका पनी रहर चाहे ना जब करता बेर ले दाइत्तु अरुले बाद देता अरुले रहर हरुले सपना हरुले आ कांग चे अरुले बेस्चरी धाकेल चान रत्यों हुत्याईको बेगले आफनो मातो राफना अरुको काक मा अडीन संभव ने हुदेना तब अंतिम बिकल्प सोरुप साहरा को बित्तो को रुप में प्रभास रोजने पगिन छा। बिडम्मानाने बन्नु परचा आजा हमी लाखों लाख नेपाली अरू यो अरुची को खसरो बित्तो मा आड़ लागना बात देचा। संगई लाखों संबावना आरू, लाखों छेमता आरू, लाखों कला आरू रा लाखों बावना आरू पनी प्रभाव सीवाय का चान। बेरो भेट पनी बहन्दै वाहाले भुमी का को शुरुआत करना भायको छा राली पची गई सके पसी वाहाले गजल का कुरा आरू कसरी संकलन गर्न थाले हो बनने बिशेमा प्रसंगा उठावना भायको छा यो भुमी का पची प्रभास का अक्षे रारू बित्र संग्रहीत अरको गजल जेन तमु ग्यानेंद्र को बाचन गर देचुमा जबांग्चार जोगी मारा दाधिंग माको इस्ताइबास हाल कतार मारा दे अनुबयको छा रा वाहाको गजल एस्तो छा दुई पैताला जमिन बाचुन जेलीलाई चारहाद जमिन मरी पचिलाई मुटुमाच देखाऊना मिले नमाया लवत रात गुला प्रिया सिलाई चारहाद जमिन मरी पचिलाई समय कहा रोकन सक्णूर मैले केबल सक्चुरोकन बित्ते घड़ीलाई चारहाद जमिन मरी पचिलाई डुको मा दुद अडचा बंचन कसेको जेगरीनी नहोनी अभागीलाई चारहाद जमिन मरी पचिलाई सहर मा बासना बेच्छनती फूल माया थाचे न कहरका आफने पथीलाई दुई पईताला जमिन बाचुन जेलीलाई चारहाद जमिन मरी पचिलाई जेन तमुग्यानें इन्रको गजल बाचन करे मैले अब फेरी बुल बुल मा यह उड़ा सांगिती का चलो हम तेरे शहर में आए हैं मुसाफिर की तरह हम तेरे शहर में आए हैं मुसाफिर की तरह सिर्फ एक बार मुलाकात का मौका दे दे हम तेरे शहर में आए हैं मुसाफिर की तरह हम तेरे शहर में आए हैं मुसाफिर की तरह मेरी मनजीर है कहां मेरा ठीकाना है कहां मेरी मनजीर है कहां मेरा ठीकाना है कहां सुचने के लिए इक रात का मौका दे दे हम तेरे शहर में आए हैं मुसाफिर की तरह हम तेरे शहर में आए हैं मुसाफिर की तरह अपनी आँखों में छुपा रखे हैं जुगनू मैने अपनी आँखों में छुपा रखे हैं जुगनू मैने अपनी पलकों पे सजा रखे हैं आँसू मैने मेरी आँखों को भी बरसात का मौका दे दे हम तेरे शहर में आए हैं मुसाफिर की तरह हम तेरे शहर में आए हैं मुसाफिर की तरह आज की रात मेरा दर्द मुहाबत सुन ले कप कप आते हुए खोटों की शिकायत सुन ले आज इसहार ख्यालात का मौका दे दे हम तेरे शहर में आए हैं मुसाफिर की तरह हम तेरे शहर में आए हैं मुसाफिर की तरह बूलना था तो ये इक्तरार किया ही क्यों था बेवाफा तुने मुझे प्यार किया ही क्यों था सिर्फ दो चार सवालात का मौका दे दे हम तेरे शहर में आए हैं मुसाफिर की तरह हम तेरे शहर में आए हैं मुसाफिर की तरह सिर्फ एक बार मुलाकात का मौका दे दे हम तेरे शहर में आए हैं मुसाफिर की तरह हम तेरे शहर में आए हैं मुसाफिर की तरह हम तेरे शहर में आए हैं मुसाफिर की तरह लेखते चु आज यूगले चाड़ी को राटो को कहानी लेकताई चु आज यूगले चाड़े को राटो को कहानी विबाद भै दाजुर भाई फाटो को कहानी युटे देश का संतान हमी को आपनो को पराई बंदचा जसले बुल्दचा उसले माटो को कहानी विबाद भै दाजुर भाई फाटो को कहानी रित्याई चाडे वकारी यहाँ नाना न खाना चौराशी बेंजन खाना को इन आटो को कहानी बिबाद भै दाजुर भाई फाटो को कहानी न पढ न पाय न लेक्न पाय न सर सम्मान न पण न पाए न लेक न पाए न सर सम्मान समाज माज हेपिने परने लाटो को कहानी बिबाद भाई दाजुर भाई फाटो को कहानी लियर सत्ता खायनी बत्ता भुलेनी नेताले म लेकते जांचु गुर्खाली खोन टाटो को कहानी लेखतेई चु आज युगले छाडेको राटो को कहानी, बिबाद भाई दाजुर भाई फाटो को कहानी युगजल दिली प्राई अंजान कांछा को हो, इस्ताइटेगाना वाको इलह हेलोचा साथ बाडा डाडाड भोखिम भोजपुर हाल साओधी अरब रहाधे आनुपैको साथ दिली प्राई अंजान कांछा को गजल बाचन पसी, अब मसंग बाचन गरनी अरको गजल चा धर्मराज उवन तको, वाको स्ताइटेगाना खांचोक गोर खा, हाल इजराईल राधे आनुबैगो चा, वाको गजल एस्तो चा घरकी ता घरकी वाई अरकी एसे अरकी घरकी ता घरकी वाई अरकी एसे अरकी, निदावन सक्ती नम गर्च उरकी फरकी, एता हेरे एताई बीर उता जने ठाडो एता हेरे एताई बीर उता जने ठाडो, समालनालाई गारो वाई हिने तरकी तरकी, निदावन सक्ती नम गर्च उरकी फरकी, थाहा हुन्च अचानुलाई खुकुरी को चोट, तेई चोटमा नुण चर्यो, मर्चु क्यारे चर्की एता चामे उता दुख्च उता चामे उता परे मत अलमल रूंकी बरु दरकी, निदावन सक्ती नम गर्चु उरकी फरकी, इरा काटने हिराले नै काणा जिकने काडई, दुईता मुख बंद गर्न, ल्याउंकी नया घरकी, गर्की ता गर्की वाई, अरकी एसे अरकी, निदावन सक्ती नम गर्चु उरकी फरकी दर्मराज उन्तको गजल थियोयो, युमले बाचन गरेर सुनाई, अब मसंग अरको गजल छा, नभीन नेपाल को, सुडोल आट पक्तपुर वाँको इस्ताई ठेगाना, हाल दक्षंड कोरिया राउंग्यान वाईको छा, वाँको गजल एस्तो छा नाटक खेलायो, कलाकार बनायो, नाटक सक्यो, विरुजगार बनायो, बावना बेचियत्यो अर्थकमाईयेन, नाटक चलेन समाचार बनायो, नाटक सक्यो, विरुजगार बनायो, ममात्र किंथेत्यमी एकल थियो, मा मात्र किन्थेती मी एकल थियो, कती छिट्टे आफुलाई बजार बनायो, नाटक सक्यो बेरोजगार बनायो, मा वारी बसेर सोची रहन्चो सदेने, किन हो ये सरिवार पार बनायो, नाटक खेलायो, कलाकार बनायो, नाटक सक्यो बेरोजगार बनायो यो गजल नवीन नेपाल को हो जोसको इसनाई ठेकाना शुड़ आठ बाक्त पूर हाल दक्षण को रिया रहा दिया उन्वाइको सा इसलाए बाचन गरे मेले अब फिरी बुल-बुल को और को सांगी देग उसे लिए जब आचल रात का लहराए और सारा आलम सो जाए तुम मुझसे मिलने शमा जलाकर आज महल में आजाना तुम मुझसे मिलने शमा जलाकर आज महल में आजाना जब आचल रात का लहराए ये ताज महल जा जाहत की आँखों का सुनेहरा मुझती है हर रात जहादा रूहों की खामोशी जिन्दा होती है इस साज के साए में आकर तुम गीत वफा का दोहराना तुम मुझसे मिलने शमा जलाकर ताज महल में आजाना जब आचल रात का लहराए तनहाई है जागी जागी सी माहल है सोया सोया हुआ जैसे के तुम्हारे खाबों में खुद ताज महल हो खोया हुआ ताज महल का खाब तुम ही ये राजना मैंने पहचाना तुम मुझसे मिलने शमा जलाकर ताज महल में आजाना जब आचल रात का लहराए जो मौत महबत में आए वो जान से बढ़कर प्यारी है दो प्यार भरे दिल रोशन है गो रात बहत अंधियारी है तुम रात के इस अंधियारे में बस एक जलक लिखला जाना तुम मुझसे मिलने शमा जलाकर ताज महल में आजाना जब आचल रात का लहराए प्यारे अर्ट सारा आलम सोजाए तुम मुझसे मिलने शमा जलाकर ताज महल में आजाना तुम तुम प्रवाच का अक्षेरर में पठन वायको रा येसमा प्रकासित वायका गजलार को बाचन संगगए आजला हमी बुल्वल बाट विदा होने तर खरमा छूँ आज एकसे एकाउन जना को समिक्त गजल संग्रह प्रभास का अक्षेर अरु बाट मेले गजल अरु बाचन गरी रो एसमा बाचन गरता खड़ी कुनेपनी गजल पूर्वत तयारी गरी रहा चानियर बाचन गरी को गजल होई न हमिरे यह कारिक्रम बित्र आई सके पसी जुन पाना पल्टियो तेसे को आदार मा बाचन गरी एको गजल हो एसलाइ एसे गरी बुजी दिनो ला किन अमने एकसे एकाउन जानला योटे कारिक्रम मा अठाहून सम्भा पूंदे नरा आउधा कारिक्रम अरुमा अज्ज एस वित्रका गजल ला हमिले कुन-कुन चरण बाट बिबाजन गर रा बाचन गर्ना सकीन चा बाचन गर्दे जाने शो जेवस नियपाली गजल साहित्ते मा अब थुक्रेस्ता पुष्टक उराईशा के काचन मने जानकारी को लागी पनी माले आजको कारिक्रम मा मोटा मटी रुप मा समान्ने तरीकाले यहां बित्रका गजल बाचन गर्ना को लागी मात र यह पुष्टक ले रायको हूं यसलाई अगरहा पुर्भागरहा करुप मा गजल बाचन लाई नोली दी नोला पने र बुलबुल मार्फत अनुरोद करें र अरु गजल अरुका पालो पनी क्रमिकरुप मा बुलबुल माई आउने चा पनी बाचन बद्धाता बुलबुल मार्फत करता चूँरु अवस्ता बुधबार को गजल कारिकरम बुलबुल सम्मका लागी उत्पादेन सहगी स सिंद्र गौतम र मप्रस्त्वता अच्युत की मेरी बुलबुल बीदा माग देशों जान्दा जान्दै एसे संग्रह एकसे का रुबित्र संग्रहित बुद्धी मोक्तान चांगे तीन तापले जुग इस्ताई जन्मेस्तान र उरलाबारी तीन मोरंग इस्ताई ठेगाना भई दक्षिल कोरिया रानोंने बुद्धी मोक्तान को गजल भाचन करदे सुभरात्री बाच्वान सहूं म को हूं दुनिया सारालाई सोदें दर्तिले बोलेन तारालाई सोदें बगेत्यो रगत कांपुग्यो क्रांती भगेत्यो रगत कांपुग्यो क्रांती रोलपार रुकों खारालाई सोदें धर्तिले बोलेन तारालाई सोदें फुटिर गयोगी जुटधाई सोदें फोटेर गयों की जुड़दै सवती मी कैलाली बाजुरा बारालाई सोदें धर्तीले बोलेना तारालाई सोदें बलातकृत वहेमा खईतीम रोन्याए संबिधान वित्रको धारालाई सोदें धर्तीले बोलेना तारालाई सोदें देशता बनेना के मरे उबिर्थाई? सहिद भाय का प्यारा लाई सो दें, मको हों दुनिया सारा लाई सो दें, धर्तीले बोलेना तारा लाई सो दें बुल-बुल बुल-बुल बुल-बुल